और आज हम बात करने जा रहे हैं Electronics It means Electronics का जो सब्जेक्ट है वो common subject होता है Electronics and Communications ब्रांच में या Electrical से भी बच्चे अगर डिप्लोमा या बीटे करते हैं तो उनके लिए भी Electronics का subject परना होता है और एक और ब्रांच है Instrumentation तो जो बच्चे Instrumentation की परहाई करते हैं उनको भी Electronics का paper परना होता है It means Electronics एक common subject है जो important है हर एक ये तीनों ब्रांच के लिए और equally important है लेकिन जो बच्चे Electronics and Communications या Electronics and Telecommunication या Electronics से डिप्लोमा या बीटे कर रहे हैं उनके लिए ये foundations मान सकते हैं ये paper के बिना उनका सब कुछ अधूरा है तो इसलिए इस paper को काफी deeply और basic level से आपको पढ़ने की हो सकता है और ताकि जब आप उपर level पर जाते हैं पढ़ते पढ़ते तो उहां पर analysis कर सके क्योंकि objective questions जब exam में आती है तो वो हो सकता है कि आपका वो सुना हुआ हो या कुछ concept को mix करके वो एक नया questions डेबलब किया हो तो जो questions नया डेबलब किया होगा वो questions आपको इससे पहले कहीं नहीं मिला होगा तो वहां पर आपका confusion होना लजबी है इसलिए आपको ये परियास रखना परेगा कि हर एक concept को हम समझते हुए चले जब concept मेरा समझा हुआ रहेगा तो फिर आपको analysis करना easy हो जाएगा और उस concept के base पर आप नए नए questions भी खुद बना सकते हैं या कोई अगर आपसे पूछता है तो आप उसका answers काफी easily दे सकते हैं तो ठीक है हम start करते हैं electronics तो electronics का नाम में ही electron का नाम चुपा हुआ है यानि बिना electron को समझे हुए हम electronics नहीं पढ़ सकते है और electrons का नाम लेने का मतलब होता है आपको atoms का नाम लेना यानि atom के बारे में हमें पहले पढ़ना होगा अब atom पढ़ने का साफ साफ मतलब होता है chemistry से कि chemistry में atoms के बारे में पूरा detail पढ़ना होता है तो हम थोरा सा portion chemistry का उठाएंगे जहांपे atoms को समझाया गया है atom क्या होता है atoms का main तीन particles होते हैं वह इस तरह क्या होता है अगर हम atom की बात करें तो atom में आपका electron proton और एक होता है आपका neutron यानि यह तीन particle मिलाके यह बन जाता है आपका atom यह तीन आपका fundamental particle है ऐसे इसमें neutron और पोजिट्रों बहुत सारे चोड़ी चोड़े और भी फंडावेंटल को छोड़के और भी इसमें पार्टिकस होते हैं लेकिन जो हमारा syllabus है उसमें यह तीनों से ही questions आते हैं अब आपका जो electronic subject है जो वो सिप electrons पे focus करती है electron अगर इसका हम एक atomic का अगर हम model देखें तो उसमें यह कहा जाता है यह बीच में होता है nucleus और इसके sound कता बाहर में इसका एक чивड मना होता है या क्या है कि एक इसका orbits बने होते हैं बाहर में और उसमें electron distribute किया होता है या कुछ सहब इसके सांथरी और बीट में होंगे जो दूसरा आउटर साइड आफ नुकिलियस यानि एक एटम्स क्या है एक पूरा एटम्स एक फैमली है किसकी इसका इलेक्टोन प्रोट्रोन और निट्रोन जिसमें अम यह मानते हैं कि जो आपका प्रोट्रोन और निट्रोन है वो कहां पर है वो आपका यहां पर बैठा हुआ है मान सकते हैं जिसके एराउंड ये बिच में इसका जो पढ़ा होता है तो फोर्ष जो होगा वो हमें क्यमेस्ट्री में ज् Abg पर्णा है हमें यहाँ पर यहां पर यदिया हैक्ते को पर्ना Chcoids करना होता है heWh रेहरो इने किस ऑर्यर्वट में कितना electrons होगा उसका एक mathematical फर्मूला बनाया गया है जिसमें हम यह बता सकते हैं कि कौन सा element का कितना electrons किस orbit में है जैसे हम अगर अपने label की बात करें क्योंकि हम electronics की परहाई कर रहे हैं तो electronics में हमें दो element silicon और germanium सबसे important है यह दो element के बारे में जनकारी होना क्योंकि semiconductor element में यह दो element को हम consider करते हैं कारवन को नहीं करते हैं क्योंकि कारवन का भी valency 4 होता है लेकिन उसको हम semiconductor element में हम consider नहीं करते उसका region क्या है वो हम बाद में बताएंगे हम जब यह पुड़ा हम आपको discuss कर देंगे उसके बाद क्योंकि वह questions बन जाता है interview के लिए क्योंकि जो semiconductor element है उसका valency 4 होता है तो जो valency 4 है उसको हम मानते है semiconductor तो carbon का भी थो फोर है फिर उसको क्यों नहीं मानते है तो क्यों नहीं मानते है ये आपका question है बन सकता है interview के लिए objective में questions ये नहीं आता ठीक है तो हम इसको जैसे ये नुकलियस है इसके एर राउंड इलेक्ट्रोंस का डिस्टिब्यूशन है तो हम इसको अगर देखें तो हम इसको सीलिकन और जर्मेनियम के साथ ही देखेंगे ताकि वो हमारे लिए काफी बेनिफिट पहुंचाएगा ठीक करेंगे तो सीलिकन का झांट की नंबर कितना होता है इसलिकन का होता है तो अगर हम फोर्टीन का इलेक्ट्रोंस कोन्फिगरेशन करें तो क्या बनेगा तो उसमें एक हाक्विक भी जो रूल है वो इस तरही कसा आएगा silicon की बात करें तो silicon का atomic number 14 होता है और इसका atomic weight 28 तो यह क्या है कि यह 14 जो है इसका distribution से orbit by orbit किया गया है कैसे कैसे किया गया है इसको क्या गया है 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p रहे है इसके पास दो electro रखने की चमता है maximum P के पास 6 रखने की चमता है D के बाद इस D के पास यह 10 रखने की चमता है लेकिन अब देखें पहला में क्या है 1s2 यानि इसका जो पहला orbit में एक ही S रखता है और यह दो अपना फूल कर लिया दूसरा orbit में इसमें 2 है S भी है और P भी है तो S में 2 रखेगा और P में 6 रखेगा तो यह अपना 8 पूरा कर लिया और तीसरा में क्या है इसमें SPD हो जाएगा देखें पहला में क्या है दूसरा में क्या है SP तीसरा में क्या होगा SP और यहां पर हम 3D भी ले सकते हैं अगर electron इसको फूल करके भी कुछ electron बच जाता तो वो electron डी और्बिट में जाता लेकिन यहाँ पर तो 14 है अगर हम यहाँ पर क्या बात करते हैं हम example इसके बाद लेंगे आगले वाले में उस case में क्या होगा अभी देखिए इसका 14 का 2 electron 1s के पास आ गया इसके बाद 8 electrons 2s और 2p mix करके आ गया दूसरे ओर्बिट में 8 आ गया तो 8 पलस 2 10 अब बस गया 4 तो 4 3 का जो s ओर्बिट में है इसमें तो 2 आ गया क्योंकि s maximum 2 रख सकता है p maximum 6 रख सकता है लेकिन इसके पास अब शीप कितना बचा हुआ है दो ही बचा हुआ क्योंकि 2 2 4 4 6 10 10 पलस 2 12 ते इलेक्ट्रों से यहां पर पूरा फूल हो गया अब इसमें से 2 बच रहा तो वो 2 इलेक्ट्रोंस 3P2 पर आजाएगा और यहां पर अभी कुछ भी नहीं है क्योंकि हमें 3D चाहिए ही नहीं क्योंकि इलेक्ट्रोंस तो P में भी फूल नहीं हुआ अगर इलेक्ट्रोंस P में पूरा हो जाता तो हम उसको उसके बाद हम D में रखते लेकिन अभी मेरा इलेक्ट्रोंस P में भी सिप 2 है सपोज किजिए कि यहां 14 के जगा ऐसा एलिमेंट हम ले ले जिसमें आपका इसमें 20 आगर इसमें 6 एड़ कर देते हैं तो यह 20 बन जाएगा यह नहीं अगर यहां पर 22 को अगर हम डिस्ट्रिबूट करना है तो 22 कैसे करेंगे 22 करने के लिए 1S2 2S2 2P6 देखे यह तो करना ही परेगा कि पाला में S और बिट होता है दूसरा में S और P है तिसरा में क्या होगा S P D तो S तो फूल हो जाएगा पाले उसके बाद P फूल हो गया उसके बाद कितना बचा 2, 2, 4, 6, 10, 10, 10 प्लस 2, 12, 12 प्लस 6, 18 अब कतना बच गया आपका 18 में 22 यहां परे, 4 बच गया ना तो 3D, 10 लेकिन यहां पर थोरा सा आपको confusion हो जाएगा इससे पाले 4S2 आजाएगा और 3D, 2 आजाएगा ऐसा क्यों आता है कि जो energy level 3D का है उससे पाले 4S का energy level होता है तो इसलिए पाले जो electron से वो 4S में आएगा उसके बाद जो बचेगा वो 3D में जाएगा तो यह इतना important आपके लिए नहीं है यह चीज इसलिए इसको छोड़ देजिए यह अगर आप तुरा सा chemistry पर होंगे तो यह आपको career हो जाएगा लेकिन आपका electronis branch परने के लिए यह अतना important नहीं है लेकिन यह silicon का जो है क्योंकि silicon आपका semiconductor element है तो इसके लिए यह जनकारी होना बहुत जरूरी है क्योंकि यह आपका electrons होते हैं उसी को हम बोलते हैं balance electron तो आपका silicon का balance electrons कितना हो गया चार फोर तो इसका मतलब है कि वैसा element जिसका balance 4 होता है वो अपना cobalent bond बनाता है अब यह cobalent bond का क्या मतलब हुआ तो chemistry में तीन तरह के bonding होते हैं तो एक क्या हुआ आप यह सुमस्च के चलिए यहां पर कि silicon के पास चार electron है और एक और silicon है इसके पास भी चार electron है अब क्या होता है chemistry में नियम है जिसमें जिसका आठ electron पूरा हो जाता है वह आपका stable बन जाता है क्या हुआ कि जिस element का जा पतलब पतलब आठ electron का एक गुच्छा बन जाता है ऑक्टेट रूल उसको बोलते हैं यहने एट को बोलते हैं ऑक्टेट रूल यहनि जो ऑक्टेट रूल को होलो कर जाता है वह इस्टेबल कहलाता है अब silicon के पास चार है और इस silicon के पास में चार electron है और इसमें भी चार है तो ऐसे भी अगले इस silicon का भी चार होगा इस सिलकन का भी चार होगा इसके आस-पास तो ब्रसा सिलकन होगा न उसके एटम होंगे सबका बिलेंसी चार होगा तो यह अपना में क्या करेगा सेर कर लेगा यह दोनों मिलाकर बन बनाएगा अब यह silicon क feud ancien किना अट थो यह TWO यह लिए को फोर फोर प्लस तो 6 शीक्स प्लस टू एट यह popcorn अपना or2 रूल को फरवड कर गया और यह आपका सिस्टम कर लाएगा यानि इसका कोई भी इलेक्टोंस फिरी नहीं हुआ यानि जब तक किसी भी एलिमेंट में फिरी इलेक्टोंस नहीं होगा तब तक वो करेंट को पास नहीं करेगा इसका मतलब क्या हुआ कि सिलिकन के पास चार बहलेंस इलेक्टोंस है और वो चारों बहलेंस इलेक्टोंस अगले सिलिकन यानि जो टो उसके आसपास जतने भी सिल्कॉं स्के एटम ऊंगे सिलिकन early सीख हुँआ हुह स्के आटर मौ हों एक आव यह सिलिकन इससे बन बनाएगा इससे बंद बनाएगा इससे बंद बनाने इसका भी चारो बॉंड पूरा हो गया यानि यह भी मतलब इसी तरीका से देखा जाए तो पूरा silicon group stable रहेगा तो फिर हम silicon को semiconductor क्यों बोलते हैं तो pure semiconductor मतलब अगर यह pure silicon की बात करें तो वो semiconductor नहीं कहलाएगा वो कहलाएगा insulator इसमें जब तक हम impurity को air नहीं कर दें इसमें से हम कुछ reactrons को फिरी नहीं करवा दें तब तक यह conduction नहीं करेगा इसका साफ साफ मतलब होता है कि हमें conduction के बारे में जनकारी होना जरूरी है यानि conductor किसको बोलते हैं यदि हम अगर बात करें यह तो रहा element की और यह chemistry में total 106 element main element है उसके बाद बाकी का तकरीबन 28 उसका helping element है जो की main में नहीं आता उसके side से helping में आता है वो यानि 135 element के आज पास मेरे खोज हो चुका है और उसमें से एक element यह है जिसका atomic number 14 है इस तरीके से total element होगा तो वो chemistry में पूरी पढ़ाई करनी है लेकिन अगर हमें electronics का पढ़ाई करना है तो हमें इसके बारे में silicon और germanium के बारे में detail परना होगा है तो हम यह बात कर लेते हैं थोड़ा सा conductor क्या होता है और इस लेटर क्या होता है है कि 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 कंड़क्टर सिंपल है कि जो इलेक्टोन्स को पास करने के लिए उसको परमिशन देता हो यानि वैसा मेटेरियल जो परमिशन देता हो कि वो इलेक्टोन्स को पास करे तो वो मेटेरियल कहलाता आपका कंड़क्टर यानि इसका डेफिनिशन बहुत तरीके से दे सकते हैं एक तो सिंपल है कि मेटेरियल देट परमिट फ्लो आफ इलेक्टोन्स इस गाल्ड कंड़क्टर या बहुत सकते हैं इसको और भी समझा सकते हैं कि दोज मेटेरियल मतलब जिसमें से करेंट पास हो सकती है उसको हम बोलते हैं कंड़क्टर यानि तो मेटेरियल दोज के फ्लो आफ करेंट इस काल्ड कंड़क्टर यानि यह खुद से भी डिफान कर सकते हैं और इसके बारे में अगर हम तो आसा डिपली जाएं तो इसके एक्जामपल हम देखें तो क्या होगा एक्जामपल इसके लिए एक तो कॉपर है जो की बिष्ट कंड़क्टर है सिल्वर है वह भी बढ़िया कंड़क्टर है गोल्ड है वह भी बढ़िया कंड़क्टर है यानि यह सब क्या है कि करेंट का बढ़िया कंड़क्टर है यानि इससे होकर करेंट काफी इजली पास हो सकता है इजली पास होने क्या मतलब हुआ अगर हम बोल रहे हैं कि इजली पास होता है मतलब ऐसा भी होता हो जहां इजली पास नहीं होता होगा तो उसमें एक बिरोध की भावना होती है और जिसमें ज़्यादा बिरोध होगा वो अच्छा conductor नहीं कहलाएगा तो जो electrons को pass करने में विरोध करता है उसको बोलते हैं परती रोध यानि रेजिस्टर यानि एक रेजिस्टर नाम का एक यहाँ पर create हो रहा है जो अपोज करता है किसिस को oppose the follow of electron यानि देखिए conductor क्या है conductor allow करता है electrons को pass करने के लिए उसके उल्टा क्या है कि अगर यह allow कर दिया pass करने के लिए electrons pass कर रहा है लेकिन जिस राष्टे पर वो electrons जा रही है उस राष्टे पर कुछ ऐसे materials है metal का अपना अपना properties होता है जो कि electrons को थुरा सा resist करते हैं उसको उतना speed से pass नहीं होने देते है तो वहाँ पर एक resistance का behavior दिखता है तो इसकी हम बात electrical circuit में कर चुके हैं इसलिए हम यहाँ पर अभी नहीं कर रहे हैं तो उसको हम बोलते हैं assistance अब बात करेंगे हम conductor हो गया अब बात करते हैं insulator की मेरा aim है semi conductor पर आना क्योंकि electronics परने का साप साप मतलब होता है कि हमें semi conductor device के बारे में study करना तो semi conductor के का मतलब होता है कुछ conductor यानि semi मतलब थोरा conductor यानि थोरा सा conductor तो पर हम समझे लें उसके बाद semi पर आएंगे insulator क्या होता है यह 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 दूट अट एलाव किस उसको फोलो आफ इलक्टोन यानि ऐसा material जो एलाव नहीं करता इलक्टोन को पास होने के लिए उसको बोलते हैं insulator तो इसलेटर को हम समझने के परियास करें example के साथ में तो क्या हो सकता है इसमें आप rubber ले सकते हैं इसमें plastic लेख सकते हैं इसमें air ले सकते हैं इसलेटर होता है तो यह सारे चीज इसमें अगर हम बात करें रवर है कि प्लास्टिक है यह सब भी है जो कि इन्सू लेटर होता है अब बात करते हैं सेमी कंड़क्टर की सेमी कंड़क्टर को कहीं कहीं shortcut में SC भी लिखा रहेगा तो आप उसको सेमी कंड़क्टर ही मानके चलिएगा क्योंकि जब electronics की बात चले और वहां पर SC लिखा रहे है यानि सेमी कंड़क्टर हो हर एक जगह नहीं लेकिन electronics का topic हो तो हाँ पर आप SC को सेमी कंड़क्टर लेकर हिंट में हो तो समझ सकते हैं इसमें क्या है कि मेटेरियल का जो conductivity है वह conductor और insulator के बीच में अगर रहे यानि जो conductivity है वह conductor और insulator के बीच में exist करता है तो वह आपका कहलाएगा सेमी कंड़क्टर यानि material योज कंड़क्टिवीटी ऐसा ली सकते हैं अ है मैटेरियल होज है कंड़क्टिवीटी लाइज है बित्विन कंड़क्टर एंड इंसुलेटर कंड़क्टर एंड इंसुलेटर इस कॉल्ड सेमी कंड़क्टर यानि यह सिफ रिप्रेंस को बनाया यह दोनों को यानि जिसका कंड़क्टिवीटी की बात हो रही है न इसकी चर्चा हम इलेक्टिकल सर्किट में कर चुके हैं कंड़क्टिवीटी को हम लोग सो करते हैं सिगमा से सिगवा क्या होता है conductivity और ये हर एक materials का conductivity constant होता है तो जीसे copper है aluminum है silicon है germanium है हर एक का conductivity constant होता है अगर conductivity zero हुआ तो वह कहला आगेगा insulator उसके आप करते हैं इसके बाद हम थोरा सा data लेते हैं की किसके किसके बीच insulator होता है और ऐसे आपके लिए important नहीं है लेकिन थोरा सा एक rough idea मिल जाएगा आपको कि conductivity किस चीज में मापी जाती है और approximate उसका जो value है वो कितना होता है conductor के लिए insulator के लिए और semiconductor के लिए तो सबसे पला नंबर conductivity को हम mho महो पर centimeter में कर लेते हैं major यह उल्टा होता है resistivity का होता है सिक्मा और वो होता है ohm पर centimeter तो यह आपका रहा conductivity को हम लोग उसको बोलते हैं रो इसको बोलते हैं सिक्मा और इसका value हो सकता है conductor के लिए क्या range है insulator के लिए क्या है और insulator के लिए क्या है तो इसमें है कि conductor के लिए semi conduct इसका सिक्मा के value greater than 10 to the power 3 महो पर centimeter होगा तो वो conductor कहलाएगा semi conductor का सिक्मा के value 10 to the power minus 3 से ज्यादा और 3 के कम ये सब आपका महो पर centimeter है ये भी महो पर centimeter है ये भी महो पर centimeter है यानि semiconductor का मतलब है कि 10 to the power minus 3 से लेके 10 to the power oh sorry minus 7 होगा ये फुरा और इसमें दिस आई है से लेके ये touch करेगा यहाँ तक और less than sigma is less than minus 7 महो पर centimeter अगर होगा तो ये कहलाएगा insulator और नीचे तो आपका इसे 0 से सम होगा नहीं तो आप ये 0 मान सकते हैं यानि 0 से लेके 10 to the power minus 7 तक ये होगा insulator semiconductor होगा इस से उपर जा रहे हैं कहां तक दस पर तीन तक यानि ये होगा आपका 1000 महो पर centimeter अगर होता है ये होगा semiconductor और semiconductor में दो element है silicon और germanium तो silicon के लिए आपका होता है 10 to the power minus 3 महो पर centimeter और इसके लिए 10 to the power 0 होता है 10 to the power 0 महो पर centimeter यानि ये रहा conductivity का main निचोड यदि आप अगर conductor को define करते हैं तो कैसे define किजेगा कि जिसका conductivity 10 to the power 3 से ज्यादा हो उसको हम बोलते हैं conductor इंसुलेटर कि इसको बोलते हैं जिसकी conductivity 0 से minus 7 के बीच में हो 10 to the power minus 7 के बीच में हो उसको बोलते इंसुलेटर तो ये थोड़ा सा ज्यादा technical term हो जाएगा तो ये आपके लिए एक basic concept clear करने के लिए सही है कि इसका data किस किस range में होता है ये आपको थोड़ा सा confidence build up करवाएगा क्योंकि आपका अगर electronics का basics पकर रहे हैं तो इसका होना बहुत जरूरी है इसके बाद हम बात करते हैं कि इसमें जो pure semiconductor है और एक होता है impure तो क्योंकि अगर हम बात कि थे पिछले में कि अगर सिलिकन सिलिकन अगर है तो वह उसका चारो electrons तो बॉंड बना चुका है तो फिर current कैसे पास करेगा वह semiconductor कैसे बनेगा क्योंकि सबसे main चीज यहां पर यही आता है कि यदि आपको सिलिकन के बारे में जनकाली नहीं है तो फिर आपका आगे चलने के बाद पूड़ा electronics का जो subject है उसमें आपका confusion बना रहेगा क्योंकि semiconductor element का नाम ही आते आपके पास आएगा और कोई अगर आपसे यह पूछ लेता है कि अगर चार शिलिकन मिला हुआ है और इसके बीच में एक सिलिकन है तो उस सिलिकन का चारो balance electrons अपने जो आसपास का जो electrons होंगे उसके साथ bond बना लिया तो फिर silicon electrons कैसे पास किया सिलिकन का जो current है पास करने में जो electrons help किया वो electrons कहां से आया तो इसके लिए semiconductor में impure form को ही हम पढ़ते हैं तो फिर यह impurity क्यों add करते हैं वो impurity क्या हो सकता है उसके बारे हम हम start करते हैं अगर हम impurity के बात करते हैं तो इसका मतलब यह है कि pure जो element है उसमें कोई बाहरी element का mixing कर देना यानि कुछ कम amount में यानि एक ratio होता है mix करने का तो उसको बोलते हैं क्या उसको बोलते हैं impurity का add होना या एक तरह से बोल सकते हैं कि डोपिंग करना इसको एक नाम डोपिंग भी बोलते हैं तो इसे पर लिए थे उसमें क्या था जर्मेनियम और सिल्कन और दोनों का conductivity देखा जाए तो इसका था 10 के पाबर 0 और इसका था 10 के पाबर माइनस 3 तो conductivity क्या पताती है कि जिसका जादा conductivity होगा वो ज्यादा कंडेक्शन करेगा यानि देखिए जर्मिन कंडेक्टिवीटी आप जर्मेनियम इज ग्रेटर देन किसका शिल्कन है ना यानि यह मोर कंडेक्शन करेगा यानि जर्मिनियम ज्यादा क्रेंट को पास करेगा as come pair to शिल्कन यानि क्रेंट के मामला में देखा जाए तो जर्मिनियम ज्यादा बढ़िया है शिल्कन से वो यहाँ सें कनफार्म हो गया यानि अबजेक्शन की बात करें तो वो कॉस्सन से यहां से बन सकता है कि conductivity किसका ज्यादा बढ़िया है किसका हो सकता आपका जर्मिनियम के ज्यादा बढ़िया सिलिकन होता है यह चोटा चोटा टॉपिक आपके एक्जाम के लिए इंपोटेंट हो सकता है कि conductivity से कुछ पूछ ले यह इसलिए आप अगर पढ़ाई कर रहे हैं तो यह हर एक शोटी बात को आप नोट डाउन कर ले कि conductivity of germanium is greater than silicon एक नाल मन गया और यह सिंगल लाइन नोट ही एक्जाम में पूछा जाएगा तो इसका जो एडिया फाइल होगा तो वह हम बना के आपको भीजेंगे ही आपका भी एक काम है कि आप हम जब लेक्ट्र सुना रहे हैं या जब आपको लगता है मायन में कि यह टॉपिक हम लिख सकते हैं क्लाइन में तो आप इसको लिख सकते हैं ठीक है तो अब बात करें इंप्रूट है एन टाइप एक है आपका पी टाइप एन टाइप इंपरूटी और पी टाइप इंपरूटी एन टाइप में हम ऐसे एलिमेंट को एड करते हैं जो आपका पेंटा भेलेंट हो पेंटा भेलेंट बाले एलिमेंट को हम इसमें इंपरूटी बनाते हैं और इसमें ट्राइप भेलेंट बाले को यानि इसको बोलते हैं ट्राइप भेलेंट इसको बोलते हैं पेंटा भेलेंट यानि इसके पास भेलेंट सिलेक्टोंस फाइब होगा इसके पास balance electrons तीन होगा अब क्या है? हमें impurity add किसके साथ करना है? वो करना है silicon के साथ जिसका balance electrons चार होता है अब क्या है? कि इसका balance तो चार हो गया अब ये चार balance के साथ में हमें 5 वाला element add कर देना है तो इससे क्या होगा? एक silicon यहाँ पर है जिसका balance electrons चार है इसके बीच में हम ऐसा element add कर दे आप एक फासपूरस माल दीजिए जो pentablant है इसमें आप एगर example ले इसमें एक फासपूरस भी होता है तो फासपूरस को अगर हम add कर दे तो इसके पास 5 है तीन चार एक पांच माल दीजिए इसके इर्द गिर्द सारा silicon silicon भरा हुआ है यानि इसके आज पास silicon चार है तो एक फासपूरस का bonding हो गया इसका एक bonding हो गया इसका एक bonding हो गया इसका एक bonding हो गया यानि silicon का जो चार balance electron था उससे फासपूरस का चार balance का वो bonding बन गया लेकिन फासपूरस के पास पांच balance electron था तो जो एक electron बस गया यह electron कहलाएगा क्या यह कहलाएगा फिरी electron यह electron के बजह से ही n टाइप semiconductor या बोल सकते हैं इसको n टाइप जो semiconductor है उसमें conductivity होती है यानि current पास करने का जो main जो एक बोल सकते है electrons वो यह ही electrons है और यह electrons फासपूरस का एक बचा हुआ electrons जो है उसको बोलते हैं फिरी electrons और इसके बसे conductivity होती है अगर यह पूरा एक टीम बन जाए लाखो गुरूब का तो इसमें लाखो फिरी लेक्ट्रोस बन जाएंगे यानि जतना पास प्रोसेट होगा उतना ही electrons फिरी होगा और conductivity का अगर हम define करते हैं conductor को definition अगर कहीं पढ़िएगा तो उसमें लिखा रहेगा follow of फिरी electrons यानि फिरी electrons के follow को ही बोलते हैं हम current यानि conductivity में भी वो depend करता है directly किस पर फिरी electrons पर यानि जिस element या जिस group में ज्यादा फिर electrons होंगे वो ज्यादा conductivity करेगा यही case हम इस पर लेते हैं यानि देखे इसमें अगर यह electrons फिरी है यानि यह किसी के पास जाना शुरू करेगा क्योंकि यह और एंटाइप मतलब होता है यह यह इस पर निगेटिव चार्ज है यानि यह positive की तरफ attractions होगा यानि यह positive की तरफ जाएगा यानि इसको पर सकते हैं एंटाइप semiconductor यानि जिसमें pentavalent impurity को add करते हैं वो semiconductor कहलाता है क्या n-type semiconductor और जिसमें p-type यानि जिसमें tribalent aid करते हैं impurity वो कहलाता होगा p-type semiconductor according to यहाँ पर यानि यहाँ पर भी अगर हम बात करें बुरोन की p-type में बुरोन आता है और n-type में फस्पुरस आता है तो बुरोन का balance electrons होता है अपका 3 और जब 3 बाले balance electron से semiconductor का silicon element अगर वो bonding बनाता है तो इस तरह से बन सकता है एक दो तीन इसके पास तीन लेक्ट्रोंस है और silicon की बात करें तो silicon का एक दो तीन चार्ड वन टू थिरी फोर वन टू थिरी फोर यानि इस बुरोन के जो चारो साइड में silicon का जो balance electron 4-4 है वो हो गया यह जब bonding बनाएगा तो इसका जो 3 है वो तो काफी simple बन जाएगा लेकिन बुरोन के पास तो balance electron से तीन ही था और वो तीनो silicon के साथ bonding बना चुका लेकिन इसके एक साइड और अभी silicon का वो एक electron से बचा हुआ क्योंकि इसका जो 3 है वो तीनो फिर से किसे और के साथ bonding बनाएगा लेकिन बुरोन का जो यहां पर कुछ भी नहीं है यह क्या करेगा इस electrons को देखते हुए यह अपने आप में एक whole create करेगा यानि यहां पर एक क्या होगा कि यह बुरोन को यह देगा और अपने आपको यह देखे यहां पर एक whole create हो जाएगा यहां यहां पर एक electrons कम है बुरोन का क्योंकि बुरोन के पास में 3 balance electrons है और वो तीनों balance electrons silicon के 4-4 balance electrons था सबसे एक एक से वो अपना bonding बना चुका लेकिन एक electrons silicon के पास में जो था वो इसके पास नहीं है तो वो electron इसको देके इसको आठ पुड़ा करवा देता है और वहाँ पर एक hole create होता है यह एक नवया term है यह electrical में नहीं परना होता यह host सिर्फ electronis बाले को ही परना होता है क्योंकि पूरा electrical branch में सिर्फ electrons की बात करते हैं लेकिन यहाँ पर हम hole की बात करते भी है यह आपका hole कहलाता है यानि अब यहाँ पर क्या बोलेंगे कि P type semiconductor में जो current pass करेगा वो pass करेगा किसके बज़ा से वो बज़ा होगा hole यानि यहाँ पर hole ही three holes कहलाता है और current pass करेगा due to hole यानि यहाँ पर अगर current pass करता है current flow due to flow of holes यानि P type semiconductor का impurity कौन सा हो गया trivalent और इसमें जो current है वो pass करने का जो बज़ा है जो उसका cause है वो क्या है hole और इसमें क्या था N type में N type में है आपका electrons तो इसलिए N type के पास ज्यादा conductivity होती है as compared to P type से तो आपके एक्जाम में यहां से questions जो बन सकते हैं वो यह बन सकते हैं कि impurity कौन-कौन होता है तो सबसे पला नमबर फॉस्पोरस और बोरोन या पेंटावेलेंट या ट्रावेलेंट उसके बाद यह पूसरा सकता है कि N type semiconductor में कौन सा एलिमेंट या किस टाइप के लिमेंट को डोपिंग करते हैं या impurity add करते हैं देखिए डोपिंग करना भी कि डोपिंग एक प्रोसेस है लिख सकते हैं इसको डोपिंग क्या है इट इज आ प्रोसेस टू एड़ impurity to the pure एलिमेंट यानि डोपिंग कुछ भी नहीं आप जो यह फासफोरस को silver के बीच में डाल रहे हैं उसी प्रोसेस को बोलते हैं डोपिंग करना तो यहां पूछ सकता है कि n-type semiconductor में किस type का material को हम डोपिंग करते हैं तो वहां पर options या तो tribalant हो सकता है इसमें चार option कुछ भी हो सकता है तो उसमें n-type का नाम लेते हैं आपको pentavalent doping करते हैं या नहीं तो वहां पर चार element का ही नाम दिया रहेगा phosphorus यहां पर बरोन और दो नाम और भी दे सकता है तो वहां पर phosphorus पर ticks कर सकते हैं या नहीं तो जो pentavalent group में जो electrons जो element आते हैं उसका भी नाम option में हो सकता है तो उसका नाम और दे सकते हैं एक तो तहाब का phosphorus एक हो तहाब का arsenic इसको मसाब करते हैं में बी ऐसे phosphorus ज़्याद आपसे पूछेगा नहीं आप इसको अपने note-down कर लिजे अपने नोट बुक में को संस अगर थोरा सा और लेबल बहा दे तो फॉस्परोस नहीं देके फॉस्परोस गुरूप का कोई element का नाम और भी बहा सकता यहां पर यानि पेंटा भेलेंट में जो example है वो फॉस्परोस है उसके बाद आपका आरसेनिक हो सकता है उसके बाद आपका एंटी मनी भी हो सकता है उसके बाद आपका बिस्मत भी हो सकता है यह सब element का नाम है फॉस्परोस आरसेनिक एंटी मनी और विस्मत यह सब पेंटा भेलेंट की गुरूप में आता है लेकिन सबसे important आपका फॉस्परोस है questions यहीं से आएगा यह optional है अगर इसको नहीं पूछ के अगर यह बागी में से पूछ लेता है तब यह important है ऐसे इस ज़्यादा भी तक पूछा नहीं है इसी टाइप के अगर फॉस्परोस यह पी टाइप की बात करें तो पी टाइप में बलेंस इलेक्टोंस तीन वाले element को add कर सकते हैं इंप्यूटी की रूप में तो बरोन हम सबसे फेमस होता है यानि आपका इसमें बरोन सबसे important topic है important नाम है element का जो हम डोपिंग करते हैं लेकिन इसमें और भी element है जैसे तीन वालेंस क्या है आपका एक तो होता है अलमुणियम जो है आपका जो अलमुणियम वायर्स इकमाल करते हैं उसका इसमें इंडियम एक इंडियम है और एक आपका है गलियम यह एलिमेंट है जिसका भिलेंसी तीन होता है और इंप्रियूटी के रूप में एड़ कर सकते हैं लेकिन ज्यादातर हम करते हैं बुरोन ही तो लेकिन एक्जाम का कोई ठीकी नहीं कि वो कुसंस कहां कहां से उठा सकता है तो इसके लिए हम ध्यान रखेंगे दोलान याद करने में का अधिकत है क्यों हम रिस्क खेलेंगे तो इस तरह का इंप्रियूटी हम एड़ करते हैं तो वो कंडक्टिवीटी में कनवर्ट होने लगता है तो इहां से आपका important point क्या बन गया दो या तीन कोईसंस यहां से बन सकता है जो कि एक्जाम में आने के chances हैं और आते भी हैं यदि आप कोईसंस बैंक परते हैं दूसरी बात अगर आपको electronics की परहाई करनी है तो साथ ही साथ में कोईसंस बैंक को भी ध्यान में रखे अगर आप डिपलोमा लेबल पर त्यारी कर रहे हैं तो एक book आपकी आती है आरकी राजपूत की उसका solutions तो नहीं है लेकिन questions का जो content है या उसमें जो quantity हो सकते हैं वो अच्छा लेबल पर है 700-800 questions होते हैं एक-एक book के बेज पर और दूसरा है कि अगर आप चाहें तो ES का paper का questions bank होत सकते हैं या marketing में जतने भी book हैं वो सब को आप ट्राइ कर सकते हैं अगर आप इस topic को पर रहे हैं तो इससे क्या होगा कि questions different different रूप में आपको दिखेगा concept वही है questions किस तरीके से आपके सामने उभर के आता है वो clear होता रहेगा जिससे आपको exam में time भी कम लगेगा और तुर अपने practice में तो इसके लिए हाँ ये चीज़ बहुत important है कि आप जो point पर रहे हैं उसके साथ ही साथ उसका questions bank उसका practice ये करते रहे हैं और इसके practice के लिए इसके लिए हम मेरा जो coaching center है हम लोगों का ये भी एक कदम उठा रही है online test series का और जो हमारा online test series आने वाली है ये एक जनवरी को हम launch कर रहे हैं और जो हमारे और भी फेकल्टी है mechanical और सिबिल में electricals में तो ये सारे branch का online test series है वो इस pattern पर होगा कि सबसे पहले जैसे आप basic electronics की परहाई कर रहे हैं क्योंकि electronics में तो बहुत सारा है ना इसमें diode भी परना है इसमें PNP ये पूरा परना है लेकिन अगर हम इसका basic परहा दिये तो सिफ basic level का जो test होगा वो तकरिवन 200-300 questions एक-एक topic पे होना ज़रूरी है और वो हमारा 3-4 level में test पूछा जाएगा यानि topic by test का नाम इसको दे सकते हैं कि इस topic पे 50 questions से timing उसका नहीं fix होगा क्योंकि आप पाली बार test देते हैं तो time का bondation नहीं हो है बहले time कितना भी ले लिजिए जब next level test होगा second test होगा तो उसमें time का bondation सुदू हो जाएगा इसे आपका जो speed और एक जो आपका अंदर कमी है क्योंकि हो सकता हम इसमें पूरा परहा दिया या और भी topic हो या civil का हो mechanical का हो आपने पढ़ा और थुरा सा ignore कर दिये पढ़ने समय में आपका mind disturb हो गया या किसी और चीज पे आपका दिमाग चला गया और अब जब test पे आप इस topic से पूछ लिया गया जो कि अल्यडी पढ़ाया हुआ था लेकिन आपका mind किसी और चीज में involved था जिसके बज़से वह topic उतना अच्छा clear नहीं हो पाया और वही topic से questions हम अपने test series में आप से पूछ लिया फिर आपका marks कमाया फिर आपको यह देखना है कि आपका जो questions बन पर attempt किये उसमें से कितना सही है कितना गलत है और उसका ratio क्या है अगर उसका ratio 75 25 है पहली पार में तब तो ठीक है अगर उससे कम होता है यानि आपका पर हाई सही नहीं चल रहा तो इस तरीके से हमारा जो online classes है इसमें हम अपने आपको as a student समझ के यह मानते हैं कि अगर हम student हो होते और ऐसे class हमें मिलता तो हमें क्या-क्या चीज चाहिए एक अच्छा त्यारी करने के लिए तो उसमें सबसे में है एक basic concept जो clear करने वाला चीज हो वह हमें मिल जाए उसके बाद उसके बेश्ट पर कुछ questions मिले और जो questions में दिक्कत आती हो वह हमें solve कर दिया जाए coaching के थ और यह है उसके बाद test series जरूर दीजिए और test series में जो questions नहीं बना क्योंकि हम test series देने के बाद में उसका हर एक questions का solution भी हम आपको देंगे इसे क्या होगा कि test देते समय जो concerns आपसे नहीं बना वो पहले आप फिर से try किजिए तब भी नहीं बन रहा तो आप हमारा जो solutions का वीडियो है उसको देखिए तो solutions के वीडियो में भी हम ये add कर देंगे कि ये topic इससे जुरा हुआ था और उसका concept उठाके उसका concept यूज करके ये questions हम solve किये हैं इससे क्या होगा कि questions का भी problem आपका solve हो जाएगा और theory का तो हम अभी कर ही रहे हैं तो इसके लिए आपको भी तयार रहना परेगा कि जिस time में आप study कर रहे हैं वो समय आप fully consideration है study पे no mobiles अधर कोई भी काम नहीं जब परहाई कर रहे होंगे उस से में सिप परहाई होना चाहिए आसपास का जो महोल है वो बिलकुल study type का होना चाहिए इंप्रियूटी के बाद हम next topic लेके आ रहे हैं mobility क्या होता है इसको आप अगर define करते हैं तो उसको यह बोल सकते हैं कि जो electrons कितना फास्टली मूब कर सकता है यानि mobility इंडिकेट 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 how fast electrons how fast electrons move from one place to other place इससे क्या होब मतलब कि एक electrons या holes कुछ भी हो वो कितना तेजी एक जगा से दूसरे जगा जा सकता है उसे को बोलते हैं mobility यानि एक तरह से आप इसको speed मान सकते हैं या उसमें आप देख सकते हैं कि कि भी body एक जगा से दूसरे जगा जाने में कितना time लेता है जो कम समय लेगा यानि वो ज़्यादा mobility उसके पास में है तो यह चीज तो रहा एक definitions के लिए लेकिन जो examination point of view से important है वो इसका और definitions mobility को indicate करते हैं mu से यह mu क्या है यह इसको indicate करने का तरीका है mobility को करते हैं indicate किसी से mu से और mobility का होता है फ्रमूला drift velocity अपन इलक्ट्रिक फिल्ड इंटेंसिटी इलक्ट्रिक फिल्ड इंटेंसिटी यानि यह फ्रमूला को mobility में मान सकते हैं और यह फ्रमूला इंपोर्टेंट हो सकता है यह की जामिनेशन पॉइंट आप यह सकते हैं तो आप यह बात ठीक है कि यह इसको को डिफाइन करते हैं drift velocity by electric field intensity अब हम बात करेंगे कि यह velocity क्या होता है और electric field intensity क्या होता है तो drift velocity को आप अगर डिफाइन करना चाहते हैं तो यह समझ सकते हैं कि कि जब किसी एक electrons को अगर कोई energy पीछे से मिलती है या एक electric field मिल जाता है तो वह electrons काफी तेजी से move करता है one place to other place और वह motion random होता है उसका directions fix नहीं होता वह किसी भी directions में move कर सकता है अगर उसको पीछे से energy आती है तो या वह voltage के form में हो या electric field के force के form में हो तो वह जो समय उसका गती होगा जो समय उसका velocity होगा या उसको समय स्पीड होगा उसको बोलते हैं drift velocity यानि भागना एक रसमाल लिए कि आपको आप कहें पर बैठे हुए हैं और पीछे एक बम फट गई तो क्या होगा कि आप बिना कुछ सो से समझे तेजी से भागेगा दूर की तरफ तो उस समय जो आपका intensity को अगर आप देखना चाहें तो यह देख सकते हैं कि कितना वोल्टेज अपलाई किये हैं कितना distance में यानि वो distance आप एक एक iron rod लेलेजिए copper लेलेजिए वह एक centimeter का है और उसमें हम भी वोल्टेज अपलाई कर दिये तो एक electrons को इस दुरी से इस दुरी आने में जो समय वो distance पनेगा वह x होगा और जो अपलाई वोल्टेज किये हैं वह भी होगा यानि आप बोल सकते हैं कि electric field intensity equal to x y b sorry जो बोल्टेज अपलाई किये हैं तो बोल्टेज अपलाई किये हैं भी कितना distance में x तो यह कहलाएगा electric field intensity तो electric field intensity आपका भी by x हो गया ratio of voltage by distance को बोलते हैं electric field intensity और drift velocity बोलते हैं कि अगर कोई voltage अपलाई किये और उसके वज़ाद से जो electrons के पास velocity gain हुगा उसको बोलते हैं drift velocity तो यह रहा mobility of electrons लेकिन यह questions एक common है लेकिन जो एक्जाम में questions इसके बेस पर पूछा जाएगा वह questions के हम बात करें तो इसको अपले रप करते हैं एक्जाम में questions silicon और germanium के बेस पर आएगा mobility of silicon क्या होगा और mobility of germanium क्या होगा यह तो एक common definitions है कि mobility क्या होता है और इसको define कैसे करते हैं लेकिन जो एक्जाम के लिए important है वो यह है देखिए आपके पास में दो चीज है क्योंकि आप पर रहें electronics और electronics में दो चीज परना आपको electrons और hole तो electrons का भी mobility चाहिए आपको और holes का भी चाहिए mobility आप यहाँ लिसकते हैं electrons mobility electrons को न ई लिख सकते हैं तो वह यह का मतलब ही electrons होता है और एक हो तापका holes mobility अब electrons का mobility हो सकता है जर्मिनियम के लिए हो यह हो सकता है सिलिकन के लिए हो और वही चीज होल्स का mobility भी जर्मिनियम के लिए हो सकता है और सिलिकन के लिए हो सकता है तो electrons का mobility होता है इसको हम लोग म्यू एन से डिफाइंट कर सकते हैं और होस के लिए म्यू पी से कर सकते हैं एन मतलब electrons पी मतलब होल यह ध्यान लखिएगा म्यू एन मतलब होगा mobility of electrons किसके लिए हम बात करेंगे यह हम बात करेंगे जर्मेनियम के लिए तो जर्मेनियम का mobility होता है आपका 3800 अर्थी सो सेंटीमीटर स्क्वाइर पर बोल्टेज इन्टू सकेंड मोबिलिटी का जर्मेनियम क्या आ गया अर्थी सो और यही चीज सिलिकन का होता है आपका 1300 और यूनिट आपका यही रहेगा सेंटीमीटर स्क्वाइर पर बोल्टेज इन्टू सकेंड होल्स की मोबिलिटी का बात करें तो होल्स आपका यह हो जाएगा ये तीन हंडेड ये तीन हंडेड ये स्का हो जाएगा और इसका हो जाएगा आपका 500 सेंटीमेटर एसक्वाइड पर बोल्टेज इन्टू सेकेंड यानि अब ध्यान दीजे यहां पर ये डाटा एक्जाम में पूछा जा चुका है अगर ये नहीं पूछेगा तो ये जरूर 3200 और इसका 13-77 ज्यादा किसका हुआ जरूमेंका होल्स की बात करें तो यहांपे एटीन हंडेड और यहां पे फैब फायबन डेड तब भी ज्यादा यह हूआ यह हुँआ यानि मुबलिटी ओफ इलेक्ट रूज या होल्स दोनों की बात करें तो जरूमिनियम का ज्याद है is compare silicon कि अगर शिफ जर्मिनियम में ही बात करें कि किसका ज्यादा था या होल्ज का तो इल्यक्ट्रोन का इस जादा होता है इस यह फृस्ट्र यानि दो तरक कुछँछ आशकते हैं या तो compare कर देगा आपका silicon germanium के बीच में या electrons और horse के बीच में तो अगर यह data आपका clear है तो questions कुछ भी पूछे हैं हाँ से आपका answers complete है तो आपके लिए काम बज़ गया इसका चार line में इसको एक single line नोट्स बनाई है क्या नोट्स बनेगा पहला बनेगा mobility of germanium is greater than silicon अब mobility of electrons कर सकते हैं यह चार line को आप अलग-अलग करके single line नोट्स बना सकते हैं या नहीं तो हम यहां से पीडिया फाइल जो भेजेंगे उसमें वो lines बना हुआ रहेगा ठीक है तो यह topic थोरा सा थोरा क्या बहुत important है exam point of view से ऐसे mobility questions एक आही जाता है कि किसका mobility जादा है या conductivity जादा किसका है अब यहां से एक बोल सकते हैं electrons के बजा से ज्यादा current पास करता है as compared to holes के बजा से यानि current पास करता है दो तरीके से या तो due to electrons या due to holes क्योंकि पीछे पर हे थे hetay आप कि जब conspiracy पर Title किया थे तो यहां पर डोपिंग को तो जहां थे लखना थे पास ना बहले की तो ह्ल्येस के दुरू पास किया और अक्मżej लेकिन दब यह पुछेगा कि P टाइप जो होता है डोपिंग या N टाइप डोपिंग हुआ तो कंड़क्टिविटी ज्यादा किसका होगा तो ज्यादा होगा N टाइप का क्यों होगा N टाइप का क्योंकि कि मोबिलिटी अप लेक्टोंस ज्यादा होता है मोबिलिटी अप होल से तो उसका एंसर यहां से कंपेर करके यहां से आप निकाल करके उसके एंसर को मैच कर सकते हैं यह कोई इंटर्विव में पूछ लेता है आपसे कि ज्यादा कंड़क्टिविटी किसका है होल्स का एलेक् कहें अलग बात है इस पर टम्प्रेटर का भीट पड़ता है तो वह में बात करेंगे पर 17 मोबिलिटी क्या होता है और इसका इफेक्ट अ इसम millimeter का है और होस का क्या हे रिट चैंड होता है नहीं अश्डश को है वो कहीं कहीं जरीमनी यह भी बेस्ट होताए कहीं लिकलंविसी डोटा तो कि स्का आलेंज अे टेःकर के मामले में तो वह हम प्रॉफर्डी देख देख के यह confirm करेंगे कि कौन सा एलमेंट बेतर है और किस जगा पर क्योंकि आपसे सकता है कि धूईiquement बेहतर कौन है जब frequency के लिए बेहतर कौन सा है यानि इस तरीके पर वो पूछ सकता है तो हम इसको साप करते हैं और बात करते हैं दिर्मेनियम और सिलिकन में बेहतर कौन है और किस जगा पर बेहतर वो भी हो सकता है और किस जगा पर बेहतर ये भी हो सकता है तो कौन सा बेहतर यानि जो आपका जर्मेनियम में है जर्मेनियम का हाईयर कंड़क्टिवीटी होता है इसलिए एलेक्टरोनिक्स के अंतर में अगर कोई करेंट पास कर रही है तो वह करेंट डू टू इलेक्टोन्स और होस दोनों हो सकता है लेकिन उसमें ज्यादा participations किसका होगा electrons का यहाँ पर germinium में conductivity जादा होता है इसलिए क्योंकि यहाँ पर mobility जादा होता है और इसका दूसरा application यह भी है कि यह higher frequency जहाँ पर use होता है higher applications वहाँ पर germinium का ही product इस्तेमाल करते हैं germinium का बना हुआ element वह हम इस्तेमाल करते हैं क्योंकि germinium का जो bandwidth होता है वो जादा होता है तो यह आपको अभी याद रखना परेगा क्योंकि इसके पीछे अभी कुछ जादा हम बात नहीं कर पाएंगे क्योंकि यह bandwidth की बात होगा वो mainly communications में बात होती है और communications अभी नहीं परना यह electronics होने के बाद फिर communications की चर्चा करते हैं तो अभी आप इतना लेकर चलिए कि यह more suitable होता है high frequency applications के लिए फिर आदा आपका silicon silicon का इस्तेमाल हम करते हैं switch applications में जैसे आपका इसमें फाल्स ट्रेंगरिंग की कोई chances नहीं होता इसके लिए इसके इसके इसमाल करते हैं switch में और इसका high power applications में भी काम करते हैं और यह चार यूज है यह आद कर लिजिए और यह important भी है और उसके बाद आप काता है कि mobility decrease करता है with temperature increases यानि temperature जब increase करेंगे तो mobility decrease करेगा क्यों decrease करेगा क्योंकि आप कोई atoms है atoms को हम heat up किये तो उसका electrons अपने जगा पे ही भाइब्रेट करने लगेगा और जब भी कोई electrons भाइब्रेट करते हुए move करेगा तो उसका speed decrease हो जाएगा कोई bacteria से भाइब्रेट होते हुए जा रहा है तो vibration की होने से बज़ से उसमें speed कम जाएगा जतना ज़्यादा temperature बढ़ाएंगे उतना speed कमेगा और उसके वज़ा से मेरा mobility भी कम जाएगा उस element का तो इसके लिए हम बात करते हैं कि mobility decreases with temperature increases और ये line भी काफी important रहेगा आपके लिए तो student आज हम यहीं पर lecture को सुनापत करते हैं और फिर मिलते हैं next lecture में और electronics device and circuit इसको इससे भी बोला जाता है कि इसमें electronics का भी प्रहाई करना है इसके बाद इससे जो बना circuit है जैसे diode और diode का applications और transistor इसके में ये सब भी प्रहाई करनी है तो हम एक एक करके ये lecture बनाते रहेंगे और इसके बेस्ट पर जोतने भी questions SSC, JEE जो बच्च electrical से होंगे तो उनके लिए objective questions यहां से भी आती है और जो बच्चे electronics communications से होंगे तो उनके लिए ये सबसे main paper बन जाती है क्योंकि बिना EDC परहे हुए बिना electronics परहे हुए analog नहीं पढ़ा जा सकता तो जो next book है इसके बाद जो एक next book आती है वो है analog circuit तो analog का पूरा पूरा basics इसी पर depend है जब तक ये electronics समझ में नहीं आती तो आगे electronics का कोई भी book आपको clear नहीं होगा क्योंकि बिना fundamental जाने आप आगे की परहाई नहीं कर सकते है तो आप हमारा ये channel जो है इसको आप subscribe जरू कर ले ताकि हम जो भी next video बनाए तो आप से छुटे न वो आपके पास एक message आजाएगा और comment में जो भी कमी लगे वो comment आप कर दीजिए ताकि वो भी हम add कर ले comment में कुछ feedback है या आपको कुछ चलाह देनी हो हमें कि sir आप इसमें ये भी जोर लो या कुछ कमी है तो most welcome है आपका feedback के लिए thank you